सीम आज बाड़ प्रभावित जिलों के दौरे पर हैं जिसमें बाहराईच गोंडा बलवरामपूर दौरे पर सीम योगियाद सिनाथ मुझूद रहेंगे सिधात नगर माराज गंज में बाड़ प्रभावित इलागों का वो दौरा भी करेंगे और हवाई सर्वेक्षण के जरिए वो देखेंगे कि क्या स्थिती है अभी इसके अलामा बताये जा रहा है कि बाड़ राहत केंद्रों का भी निरिक्षण करेंगे दो पहर एक बजे लखनव से जिलों के दौरे पर निकल जाएंगे सीम और इसी के तहट तमाम जगहों पर उनके जाने का कारिक्रम तैह हो चुका है हवाई सर्वेक्षण है और जो राहत बचाव कार जिन केंद्रों से हो रहे हैं उनकी क्या स्थिती है वहाँ पहुँच कर देखेंगे और तमाम जो अधिकारी हैं जो इस वक्त लगे हुए हैं बचाव और राहत के काम में उनसे भी रिपोर्ट लेंगे कि किस तरीके से काम चल रहा है कोई परिशानी या दिक्कत ताकि और अच्छे से बाकी लोगों की मदद की जा सके जो इस वक्त परिशानी में तो ये एहम रहेगा आज के दिन हवाई सर्वेक्षण के साथ-साथ राहत बचाव काम में लगे तमाम अधिकारी हों से रिपोर्ट तलब करेंगे अब वो बताएंगे कि उन्हें किन-किन चीजों की जरुरत है कहा कहा दिक्कत पेश आ रही है ताकि आम लोगों की मदद अच्छे से की जा सके तो ये इस वक्त की बड़ी खबर है एक बजे बताया जा रहा है कि सीम निकलेंगे दौरे पर सारा कारिक्रम तै है तैस समय के हिसाब से चीजें जानकारी मिल रही है कि शुरू होगी चलिए रूप करते हैं हमारे सहयोगी शैलेश अरोडा का लखनव से वो जुड़ेंगे और उनसे जानकारी लेंगे कि पुर्वांचल में जिस तरीके से बार का कहर नजर आ रहा है शैलेश अब देखिए जादा तर आज भी जानकारी मिल रही है कि नदियां उफान पर ही रहने वाली है ऐसे में सीम का दौरा भी है तमाम तैयारियां भी की होंगी कहां कहां जाएंगे क्या कुछ देखेंगे जानकारी बताईए मुख्यमंत्री के निर्देश पर तमाम जो मंत्री है वो अलग अलग छेत्रों में गए थे उन्होंने बाड़ प्रभावी छेत्रों का निरिक्षण किया था और इसके बाद में अब मुख्यमंत्री देखिए कुछ जा रहे हैं इससे पहले भी मुख्यमंत्री ने जो मुख्यमंत्री हवाई सर्मेक्षण करते हुए हालात का तब आगे जाते थे लेकिन अब वैसे तो बहुत साइच छेत्रों में बाड़ का असर है वो लगबक कई पर खत्म है तो कई कम हो गया लेकिन जहां अभी बाकी है तो उसी के तहत आज मुख्यमंत्री जाएंगे प्रभावित इलाकों की जानकारी लेते हैं क्यूंकि आज भी कुछ खास अच्छी खबर मिलती नजर नहीं आ रही है न मौसम विबाग से कि नदियों का जल्सतर कब से घटेगा कब से चीज़े थोड़ी ठीक हो सकती है जी शैलिश तो हमारे सायोगी शैलिश बता रहे थे कि आज तै कारिक्रम है जिसके तहत सीम जाएंगे बाड़ प्रभावित इलाकों का सरविक्षण करेंगे लेकिन किस कि जिलों में उनका दौरा रहेगा क्या टाइम शेड्यूल रहेगा वो भी हम आपको बताएं करेंगे सीम तीन चालिस बजे पर ये वक्त है जब राहत केंद्र बरॉली का वो दौरा करेंगे बाड़ प्रभावित लोगों से मुलाकात भी करेंगे और चार बच के पंदरा मिनट पर गोंडा में मीडिया से बातचीत का कारिक्रम है और साड़े चार बजे तरबच इतरया मिए बाड़ प्रभावित क्षेत्रों का हवाई सर्वेक्षन होना है और बलरामपूर के लिए वही से फिर सीम रवाना हो जाएंगे शाम पांच बजे फिर से लोगों से मुलाकात का कारिक्रम है पांच चालिस पर बलरामपूर से मीडिया बातचीत करेंगे वीडि